Hello guys, welcome back to my channel. आप सब कैसे हो? आई हो आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो मेरी चैनल का नाम है janvi beauty and vlog. तो आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आप सबको मेरी तरफ से हैप्पी दशहरा, दशहरे की ढेर सारी शुभकामनाएँ। और हम लोग यहाँ पर स्टेडियम गए हुए थे। हम लोगों के यहाँ पर रावण जलता है दशहरा के दिन, तो वही देखने गए थे। बहुत बड़ा होता है, तो मैं आपको दिखाऊंगी। और यहाँ पे बच्चे खेल रहे थे, मेरे बेटा और बेटी खूब इंजॉय कर रहे थे इस तरीके से। फिर वहाँ पे स्टॉल लगे हुए थे, तो ये उन्होंने खिलौने भी वहाँ से लिए हुए हैं और इंजॉय कर रहे थे। और बच्चों को तो बस इस तरीके से दिखता है तो लेने के लिए जिद करने लगते हैं, फिर घर में आकर के फिर वो दोबारा उसको छूने वाले नहीं होते हैं। तो इनको यहाँ पे दिला दिया था और हम लोग मास्क सैनिटाइज वगैरह पूरा लगा करके गए थे, रख करके गए थे वहाँ पे। फिर यहाँ पे थोड़ी बच्चे बात कर रहे थे तो फिर इसलिए मास्क निकाल दिया था हम लोगों ने। तो सेफ्टी का भी पूरा ध्यान रखा हुआ था। और बहुत ज़्यादा एरिया, ये स्टेडियम बहुत बड़ा है, तो यहाँ पर बहुत क्राउड था, बहुत पब्लिक आई हुई थी। और हम लोग थोड़ा सा टाइम से पहले चले गए थे, तो इसलिए अभी इधर का है, आप देख पा रहे हो वो है रावण। और हम लोग रावण से बहुत दूर बैठे थे, बहुत ही ज़्यादा दूर, क्योंकि ये स्टेडियम बहुत ज़्यादा बड़ा है। तो मैं आपको दिखाऊं। और ये मेरी बेटी ने शूट किया है, तो थोड़ा सा हिला रही थी वो हैंड अपना, डिस्टर्ब हो रहा था। और पटाखे बहुत सारे जल रहे थे, तो इस चक्कर में वो बच्चे थोड़ा सा होते हैं ना, दौड़ जाते हैं इस तरीके से। तो पूरा लुक देखिए, ये है हमारा रावण। तो फ्रेंड्स, आप सबको हम लोगों की तरफ से, मेरी पूरी फैमिली की तरफ से आप सबको, पूरे फैमिली को ढेर सारी दशहरे की शुभकामनाएं। दिल से दशहरा, आप सब खुश रहिए, हैप्पी रहिए, सुरक्षित रहिए। तो इस तरीके से यहाँ पे हम लोगों ने बहुत एंजॉय किया, काफ़ी टाइम स्पेंड किया। इस बार हम लोग जल्दी पहुँच गए थे, क्योंकि दो बार से कोरोना के वजह से आठ बजे ही जला दिया जाता है, और इस बार भी वही अनाउंसमेंट था, लेकिन इस बार पता नहीं क्यों बहुत टाइम लग गया। और ये बारह बजे फिक्स बारह बजे ही जला और हम लोग यहाँ से नौ बजे के समथिंग पहुँच गए थे, तो काफ़ी वेट करना पड़ा। लेकिन वहाँ पे काफ़ी लोग फैमिली ग्रुप्स वगैरह आ गए हुए थे, तो मतलब इस तरीके वैसे तो मिल नहीं पाते, लेकिन सब लोग आ गए तो फिर मिल लिए, तो एंजॉय भी हो गया। सब लोग बैठे रहे, बात करते रहे, एंजॉय करते रहे। मेरे भैया भाभी सब लोग पहुँचे हुए थे, तो हम लोगों ने वहीं एंजॉय किया। और बच्चों की शैतानी कंटिन्यू चालू थी, तो यहाँ पर वो लोग शैतान कर रहे थे और लब ने बहुत एंजॉय किया, बहुत ही ज़्यादा। नानू तो घर पर आकर के हाथ मुँह धो करके सो गई थी। लब लेकिन परेशान कर रहा था, क्योंकि वो बहुत थक चुका था, बहुत पूरे स्टेडियम में घूमता रहा। और ये भी उनके बेटू भी उनके पीछे पीछे घूम रहा घूम रहे थे और नानू भी घूम रही थी, तो काफ़ी सब लोग थक चुके हुए थे। तो यहाँ पे दिखाऊंगी मैं आपको, देखिए ये पटाखे यहाँ पे रावण जल चुका है। और आप देख ही पा रहे होगे। तो ये इस तरीके से जला दिया जाता है, पूरी रामलीला होती है, फिर उसके लास्ट में इस तरीके से पूरा प्रोसेस होता है। और यहाँ पे मैं आपको पटाखे दिखा देती हूँ, बहुत भी प्यारे लग रहे थे। और लब अभी बड़ा हुआ है, ढाई साल का ही है तो पहली बार ही उसने इस तरीके से समझने लायक हुआ है तो उसने बहुत इन्जॉय किया और थोड़ा थोड़ा डर भी रहा था पहले तो बट बाद में फिर इन्जॉय करने लगा। तो इस तरीके से हम लोगों ने बहुत इन्जॉय किया और पहले ही बाहर हम लोगों ने खा लिया था खाना, जो भी खाना था तो बाहर खा लिया था। वो मैं सूट नहीं कर पाई हूँ क्योंकि आ, हर जगह आप कैमरे खोल करके नहीं बैठ सकते हैं और लगता है कि पहले बच्चों को ऊपर कॉन्सन्ट्रेट करो। मैंने कहा कि पहले बच्चों को अच्छे से खिला देती हूँ, फिर आराम से बच्चे खेलेंगे, फिर वो थक जाते हैं तो वो खाते नहीं हैं। तो रिलैक्स माइंड थे तो पहले मैंने बच्चों को पूरा अच्छे से डिनर करवा लिया था, उसके बाद मैं यहाँ पर लेकर के गई हुई थी। तो इस तरीके से पूरा हम लोगों ने देखा और फिर उसके बाद से वहाँ से निकले और दूर पड़ जाता है मेरा घर और यहाँ पे ये स्टेडियम है काफ़ी दूर पड़ जाता है, कम से कम सात आठ किलोमीटर का इसमें इस गैप पड़ जाता है तो सात आठ किलोमीटर हम लोगों को दूर आना पड़ता है, इसलिए थोड़ा सा जल्दी भी निकल आए थे हम लोग। तो एक बार अगर आप लोगों को हम मेरी तरफ से हैप्पी दशहरा, आप सब खुश रखिए, thank you रखिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन के साथ कीजिएगा और इसी तरीके से मेरा सपोर्ट करते रह जाइएगा। Thank you so much everyone, thank you so much.